Good evening students, my name is Ramakant Patel और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. बच्चों आज का टॉपिक है हमारा क्रूसीफेरी कुल। कौन सा कुल है बेटा? क्रूसीफेरी कुल, जिसको क्या कहते हैं, ब्रेसिकेसी भी कहते हैं। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले हम इनके स्वभाव के बारे में देख लेते हैं। ठीक है, तो स्वभाव कैसा होता है? एक वर्षीय होता है। कैसा स्वभाव होता है बच्चों? एक वर्षीय होता है। मतलब इसमें जो भी फसलें लगाई जाती हैं वो एक वर्ष के अंदर आपके घर में क्या आ सकती हैं, कटकर वापिस आ जाती है। मतलब एक वर्षीय फसलें उनको कहते हैं जो 365 डेज से पहले पहले क्या जाए, आपके घर में क्या आ जाए, कटकर आ जाए। मतलब आप फसल को काट कर क्या कर सकते हैं, एक वर्ष से पहले, मतलब एक वर्ष के अंदर घर ला सकते हैं। साथ ही साथ कैसी होती है, बहुवर्षीय शाख होती है। कैसी होती है? बहुवर्षीय शाख। मतलब यदि इनकी शाख को क्या नहीं किया जाए, काटा ना जाए, ठीक है, या खेत में आप क्या ना करें, प्लाऊ या रोटावेटर ना चलवाएं या आपका कल्टीवेटर ना चलवाएं, तो इनकी शाखें बहुत दिन तक क्या रहती हैं, जीवित रह सकती हैं। क्लियर हो गया क्या? जो क्या होती हैं, लगभग मान के चलिए आपकी दो से तीन ऋतुओं या ज्यादातर जीवित रहती हैं। मतलब बहुवर्षीय शाख क्या होती है, जो लगभग कितनी ऋतु, कम से कम तो दो ऋतुओं को क्या कर सकती है, सहन कर सकती है। वो किसमें आती है? हमारी बहुवर्षीय शाख के अंतर्गत आती है। क्लियर हो गया क्या? इसके अंतर्गत क्या क्या चीजें आती हैं, यदि मैं आपको उदाहरण की बात करूं, ठीक है, तो इसके अंतर्गत क्या क्या लोगे आप, सरसों, ठीक है, आपका सलजम, फिर आपकी गोभी, ठीक है, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, आपके क्रूसीफेरी कुल के अंतर्गत आते हैं। क्लियर हो गया क्या? फिर देखते हैं हम जड़ के बारे में। तो जड़ कैसी होती है? शाखित होती है। जड़ कैसी होती है? शाखित होती है। शाखित जड़ क्या होती है, जो क्या करती है, शाखा के रूप में कहा जाती है, जमीन के अंदर। जड़ किसके अंदर जाएगी? जमीन के अंदर। एग्जाम्पल के लिए यदि मैं बात करूं कि ये जड़ आप, ये हमारी क्या है, भूमि है और भूमि के नीचे जड़ चली गई, तो जड़ इस तरीके से जाएगी। तो जड़ क्या होती है इनकी, काफी ज्यादा घनी होती है। जैसे सरसों की जड़ें ले लो या फिर आप गोभी की ले लो, सलजम की जड़ ले लो, इनकी जड़ें काफी क्या होती हैं, गहरी होती हैं। तो ये जड़ क्या होती है हमारी, जब अंदर की ओर चली जाती हैं तो ये क्या करती हैं, ज्यादा मात्रा में गुच्छों के रूप में होती हैं नीचे, तो क्या करती है, पानी को सो, सोखती है, मतलब जल अवशोषण करती है, और वही किसको पहुंचाती है, हमारे तने तक पहुंचाती है। क्लियर हो गया क्या? ओके। मुसला जड़ों के अंतर्गत क्या आता है, कौन मुसला जड़ें क्या होती है, ऐसी जड़ें जो क्या होती हैं, जिनकी जड़ क्या जाती है, गहरी जाती है। जैसे हमारा हो गया गाजर हो गया, सलजम हो गया, या हमारी मूली हो गई, ठीक है। इसके ये तीन प्रकार है, मैंने इससे पहले वाले वीडियो में आपको बता चुका हूं। यदि आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप वीडियो उसको वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, टैप रूट भी कहते हैं। मुसला जड़ क्या होती है हमारी, गहरी जाती है। क्लियर हो गया क्या? फिर देखते हैं स्तंभ, इसका जो तना होता है कैसा होता है, शाखीय होता है। तना कैसा होता है, शाखीय होता है, ठीक है। आप डायग्राम के थ्रू भी देख सकते हैं कि शाखीय होता है, बेलनाकार होता है और शाखित ऊर्ध्व ठोस होता है। तना कैसा होता है, ठोस होता है। आप सरसों के डायग्राम में देख सकते हैं कि सरसों का जो तना होता है काफी ज्यादा क्या होता है, ठोस होता है। क्लियर हो गया। तना किस तरीके से होता है इसका, तना इस तरीके से होता है, आपने देखा होगा। और सरसों क्या होती है हमारी, सीधी काफी बड़ी होती है, गेहूं से काफी ज्यादा बड़ी होती है, और ऊपर क्या निकलते हैं, फूल फूल निकलते हैं। ये तने भी ये शाखित के रूप में होते हैं, शाखाओं के रूप में होते हैं। कैसा होता है ये, बेलनाकार होता है। कैसा होता है, बेलनाकार, आपने बेलन देखा होगा, ठीक है, उस तरीके से होता है। फिर शाखित ऊर्ध्व होते हैं। रोमिल पर्व संधियां होती हैं। रोमिल पर्व संधियां क्या होती है, जहां से क्या निकलती है हमारी आ, कोपलें निकलती हैं, जहां से क्या निकलती हैं, कोपलें निकलती हैं, ठीक है, जहां से कोम निकलती हैं। पर्व स्पष्ट दिखाई देते हैं, जो नोट्स होते हैं वो कैसे दिखाई देते हैं, स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। यदि हम पत्ती बात करें तो पत्ती कैसी होती है, सरल होती है। पत्ती कैसी होती है, सिंपल पत्ती होती है। पत्ती कैसी होती है, सिंपल पत्ती होती है। पत्ती कैसी होती है, साथ में एकांतर होती है, सरल के साथ में एकांतर। जैसे ये पत्ती है मेरी, तो पत्ती कैसी होगी मेरी, सिंपल, छोटी छोटी पत्तियां होंगी। जैसे हमने गेंदे के फूल की पत्तियां देखे होंगे, सरसों की पत्तियां आपने देखे होंगे, आप डायग्राम के थ्रू भी देख सकते हो। ऐसी बिल्कुल बारीक बारीक पत्ती होती है, वो कैसी होती है, एकांतर। क्लियर हो गया क्या? सरसों की पत्ती आपको एकांतर मिल जाएगी। मूलज, मूलज मतलब जो पत्ती क्या होगी आपकी, चपटी होगी, ठीक है, इस तरीके से मूल, मूलज आकार की, इस तरीके से पत्ती फैली हुई मिलेगी आपको। स्तंभिक होती, कैसी होगी, ठीक है, स्तंभिक में क्या होगी आपकी, बारीक पत्तियां आती हैं। कैसी पत्तियां आती हैं, बारीक पत्तियां आती हैं। कैसी पत्तियां आती हैं, बारीक। ये पत्तियों को क्या बोलते हैं आप, स्तंभिक पत्ती बोलते हैं। फिर समृत होती है, कैसी होती है, समृत, ठीक है, आपने देखा चहु दिशा में होती। फिर अणुपर्णी, ठीक है, फिर क्या होती है, जालिका व्रत। जालिका व्रत मतलब आपने गोभी की पत्ती को देखे होंगे, बीच में जाले होते हैं, या आम की पत्ती को देखे होंगे। जैसे ये पत्ती कोई भी एक, मैं आपके लिए एक लीफ बना देता हूं, ठीक है, ये यदि लीफ है तो क्या होते हैं, बीच में क्या होते हैं, ऐसे डॉटेड डॉटेड ये जाली होती है। तो ये क्या होती है आपकी, जालिका बत होती है। सिरा विन्यास होता है इनका, क्या होता है, ये सिरा विन्यास होती है। क्लियर हो गया। आगे क्या होते हैं, सिरा विन्यास होती है, ठीक है। अब देखते हैं हम पुष्प क्रम देख लेते हैं। क्या देख लेते हैं, पुष्प क्रम देखें। असीमाक्ष होता है। पुष्प क्रम कैसा होता है, असीमाक्ष होता है। मतलब पुष्प का जो क्रम होता है वो किसमें होता है, गुच्छों के रूप में होता है। किसके रूप में होता है, गुच्छों के रूप में। यदि आप पुष्पों की बात करें तो पुष्प कैसे होते हैं आपके, इसके ऊपर ऊपर गुच्छों में होते हैं। पुष्प कैसे होते हैं, गुच्छों में होते हैं। जैसे गेंदे का पुष्प यदि देख लो, ऊपर कैसा होता है, बहुत ज्यादा, पत्ती कैसी होती है, बहुत ज्यादा, गुच्छों के रूप में होते हैं, तो वो होता है आसीमाक्ष होता है, ठीक है। फिर क्या होती है, समशिखा, ठीक है, आसीमाक्ष होता है। समशिखा मतलब चारों दिशा की जो पत्तियां होंगी, चारों दिशा का जो भाग होगा, समान पत्तियां निकलती हैं, समान पत्तियां निकलती हैं। क्लियर हो गया क्या, कैसे निकलती हैं, समान रूप से पत्तियां निकलती हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं, बराबर, मतलब चारों दिशाओं में कैसे निकलेंगी आपकी, दोनों साइड कैसे निकलेंगी पत्तियां, बराबर निकलती हैं। क्लियर हो गया क्या। इसमें कैंडी टफ्ट आता है, आप डायग्राम के थ्रू देख सकते हैं, कैंडी टफ्ट। क्लियर हो गया क्या। अब हम देखते हैं पुष्प, ठीक है, पुष्प कैसा होता है, द्विलिंगी होता है। पुष्प कैसा होता है बच्चों, द्विलिंगी। द्विलिंगी मतलब क्या होता है, जिसमें नर और मादा दोनों होते हैं और क्या करते हैं, परागकण के द्वारा क्या करते हैं, नए पुष्पों का निर्माण। पुंकेसर से परागकण स्टीमा में जाता है। क्लियर हो गया बच्चों? पुंकेसर से परागकण कहां जाता है? स्टीमा में जाता है और क्या होता है? परागकण करता है। क्लियर हो गया क्या बच्चों? फिर होता है त्रिज्या सम्मित होता है। क्या होता है? त्रिज्या सम्मित होता है। त्रिज्या कैसी होती है इसकी? सम्मित होती है, ठीक है। फिर कभी कभी एक व्यास सम्मित भी होता है, कभी कभी कैसा होता है? एक व्यास सम्मित भी होता है, ठीक है। सम्मित मतलब आपको देखा होगा आपने, उसकी जो त्रिज्या होती है, मतलब आप किसी भी एंगल से देखे कैसा मिलेगा आपको? समान रूप से दिखाई देगा। द्वितयी होता है। द्वितयी क्या होता है बच्चों कि वो दोनों तरफ समान भागों में निकलेगा, इस तरीके से पुष्प होगा तो दोनों तरफ समान भागों में निकलेगा। और चतुर्थी क्या होगा कि वो चारों ऊपर और नीचे निकलेगा। और पूर्ण क्या होता है? पूर्ण रूप से विकसित होता है और क्या होता है? नियमित होता है। क्लियर हो गया बच्चों, इतना समझ में आया? अब हम बात करेंगे फॉर्मूला के बारे में। तो फॉर्मूला हम डिटेल में देखेंगे। पहले हम इससे पहले क्या देख लेते हैं? वर्गीकरण देख लेते हैं। तो वर्गीकरण में क्या होता है, इसका वर्गीकरण कैसे होता है? पहले आता है जगत। जगत में क्या आता है? प्लांटी आता है बच्चों। जगत में क्या आता है? प्लांटी आता है। क्लियर हो गया। फिर संघ और प्रभाग, प्रभाग में क्या आता है? फेनेरोग्राम्स आता है। क्या आता है बच्चों? फेनेरोग्राम्स आता है। वर्ग में क्या आता है? डाइकोटी लीड, ठीक है, लिंड्स आता है। फिर उपवर्ग में क्या आता है आपका? पॉलीपेटेली आता है। क्या आता है बच्चों उपवर्ग में? पॉलीपेटेली आता है। श्रेणी में क्या आता है बच्चों? थैलेमी फ्लोरी आता है। क्या आता है? थैलेमी फ्लोरी आता है। गण में क्या आता है? पेराइटेल्स आता है। क्या आता है? पेराइटेल्स आता है। फिर कुल में देखें फैमिली में तो क्या आता है? क्रूसीफेरी, ठीक है। तो ये सब याद रखना आपके लिए बहुत ज्यादा टिपिकल है और आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम करेगा और आपको आसानी से याद बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन आपके इनके नाम आपको पढ़े हुए रहना चाहिए, आप क्वेश्चन अटेंड करें। इसलिए एक छोटी सी ट्रिक, ठीक है, मैंने आपके लिए बनाई है। क्या है आपका? जप। क्या है बच्चों? जप। जा से हो जाएगा जगत और पा से हो जाएगा प्लांटी। बनेगा क्या बच्चों? जब से क्या हो जाएगा? जा से जगत और प्ला से क्या हो जाएगा? प्लांटी हो जाएगा। फिर आपका आता है से, से मतलब हो जाता है संग। से से क्या हो जाता है बच्चों? संग। याद करने की कोशिश करेंगे हम लोग ट्रिक से। और फैन से क्या हो जाएगा आपका? फेनेरो गेम्स। बच्चों समझ में आएगा क्या? बिल्कुल। फिर वर्ग क्या हो जाएगा? क्लास। क्लास को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वर्ग। तो यहां कोई वर्डिंग नहीं मिल रही थी इसलिए मैंने इंग्लिश ही वर्ड ले लिया। क्या? क्लास। क्लास को क्या बोलते हैं? वर्ग। और क्लास को क्या हो गया? कोलिट्स। तो क्या जाएगा? डाइकोटिलिड्स। क्लियर हो गया क्या बच्चों? फिर क्या हमारा उपवर्ग। उपवर्ग को क्या लिखा हूं मैंने यहां पर एक यूज किया गया। उपवर्ग में क्या आता है? सब क्लास बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं उपवर्ग को? सब क्लास। तो सब क्लास हो गया। पॉलीपेटेली को क्या हो गया आपका? उसको पटेल लिख दिए। क्या लिख दिए? पटेल। मेरा सरनेम भी पटेल है, ठीक है, तो पॉलीपेटेली लिख दिए। क्लियर हो गया। श्रेणी को श्रेणी ही लिखा हूं मैंने, ठीक है, के का यहां कोई मतलब नहीं है। फिर आपका थैले में, थैले में से क्या हो जाएगा? थैलेमी फ्लोरी बनेगा क्या बच्चों? थैलेमी फ्लोरी। फिर आपका गए, गए से क्या बन जाएगा? गण। गए से क्या बन जाएगा बच्चों? गण। और पूरी से क्या बन जाएगा आपका? पेराइटेल्स। क्या बन जाएगा बच्चों? पेराइटेल्स। और कुल से हो जाएगा आपका फैमिली, इंग्लिश वर्डिंग है। और ये कुल कैसा है आपका? क्रूसीफेरी। और इनका कोई मतलब नहीं होता। तो सेंटेंस बनाने के लिए तो ट्रिक क्या है हमारी एक्चुअली?
जब से फैन क्लास को लीड्स कर, से फैन क्लास को लीड्स कर सब क्लास पटेल श्रेणी के थैले में गए, ठीक है, एक पार्टी से दूसरी पार्टी में बदल गए, ठीक है, गए तो पूरी फैमिली क्रूसीफेरी हो गई। पूरी फैमिली कैसी हो गई? क्रूसीफेरी हो गई। अच्छे से देखेंगे, जब से फैन क्लास को लीड्स कर, कोई एक व्यक्ति है, ठीक है, क्या हो गया वो, जब से फैन क्लास को लीड्स कर क्या गया, किसमें चला गया? सब क्लास पटेल श्रेणी के थैले में चला गया। अभी पार्टी बदल भी चल रहा है काफी ज्यादा, तो आप उसी से कर सकते हैं कि वो क्या हो गया, क्लास को लीड्स करते हुए कहां पहुंच गया, सब क्लास पटेल श्रेणी के थैले में चला गया, मतलब उसके पक्ष में चला गया। तो पूरी फैमिली कैसी हो गई? क्रूसीफेरी हो गई, ठीक है। अभी दल बदल काफी ज्यादा चल रहा है, तो आप उस तरीके से याद कर सकते हैं। I hope ये छोटी सी कोशिश आपको अच्छी लगी होगी। अब हम बात करेंगे हमारे फॉर्मूला के बारे में कि फॉर्मूला बनता कैसे है, ठीक है। यहाँ वहां दलपुंज क्या होते हैं, दलपुंज क्या होते हैं, पुंकेसर क्या होते हैं, वो सारी चीजें हम क्या देखेंगे, फॉर्मूला में देखेंगे। ओके, स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ कीवर्ड्स याद होना चाहिए फॉर्मूला के। मतलब बीआर मतलब क्या होता है, बीआर मतलब होता है सहपत्री, बीआर मतलब क्या होता है, सहपत्री। तो यहाँ इंग्लिश मीडियम वालों के लिए इजी है क्योंकि जो इंग्लिश वर्ड होता है उसी से बीआर लिया गया, यहाँ से जो ब्रैक्टीट होता है उसी से बीआर यहाँ पर लिया गया, तो सहपत्री कहते हैं। क्या कहते हैं? सहपत्री, ठीक है। तो ईबीआर को क्या कहते हैं? ईबीआर को कहते हैं सहपत्र रहित, ये ईबीआर उठा लिया गया, इवेक्ट्रीट। क्लियर हो गया क्या? फिर जो प्लस सिंबल होता है, प्लस सिंबल को क्या कहते हैं? त्रिज्या सम्मित कहते हैं। क्या कहते हैं प्लस सिंबल को? और बीच में जो सर्कल बना होता है उसको क्या कहते हैं? त्रिज्या सम्मित कहते हैं, ठीक है, एक्टिनॉर्मोर्फिक। क्लियर हो गया क्या? फिर जो प्लस और परसेंटेज का सिंबल है, या तो प्लस मिल जाए या तो परसेंटेज का सिंबल मिल जाए, तो एक व्यास सम्मित कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? एक व्यास सम्मित, ठीक है। जाइग्रोमॉर्फिक कहते हैं। क्या कहते हैं? जाइग्रोमॉर्फिक कहते हैं। फिर उसके बाद में ये ओ के ऊपर, मतलब जीरो के ऊपर हल्का सा जो टेढ़ा आपका तीर का सिंबल आता है वो नर पुष्प के लिए होता है। यदि इसमें सिर्फ एक नर या मादा पुष्प होते हैं तो नर बस अकेला होगा या मादा अकेला होगा, तो ये नर के लिए सो होता है, मतलब मेल फ्लावर के लिए। और यदि नीचे साइड लग जाए, ऊपर साइड यदि क्या लगे, थोड़ा सा तिरछा घुमा हुआ लगे तो वो नर के लिए होता है, नीचे यदि बैक साइड लगे तो वो मादा पुष्प के लिए होता है। क्लियर हो गया क्या? अब हमारा द्विलिंगी या उभयलिंगी होता है, मतलब नर पुष्प भी हो, नर भी हो और मादा भी हो, तो ये नर के लिए हो गया और ये किसके लिए हो गया? मादा के लिए। मतलब एक ही सिंबल से दोनों के काम हो रहा है कि नर और मादा के लिए होंगे, या उसको उभयलिंगी भी बोलते हैं, ठीक है। हर्माफ्रोडाइट क्या हो हमारा? द्विलिंगी है। फिर हमारा अगला है के, के मतलब क्या होता है? बाह्य दल पुंज होता है। के क्या होता है हमारा? बाह्य दल पुंज होता है, ठीक है, कैलिक्स कहते हैं। क्लियर हो गया। फिर सी, सी मतलब क्या होता है? दल पुंज, ठीक है, कोरालो। फिर उसके बाद में ए, ए क्या होता है हमारा? पुमंग, ठीक है, एंड्रोसियम। फिर उसके बाद में जी, जी मतलब क्या होता है? जयांग, ठीक है, जाइनोसियम। क्लियर हो गया क्या? तो इतने फॉर्मूले आपको एटलीस्ट याद ही होना चाहिए, तो हम अच्छे से ये हमारा फॉर्मूला कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया क्या?
देखते हैं सरसों के बारे में। तो ये सरसों का डायग्राम बना हुआ है, ये मातृ अक्ष है, ये क्या हमारा, ठीक है, डॉटेड किसका सिंबल है, मातृ अक्ष का सिंबल है। फिर हमारा ये बाह्य दलपुंज है, तो बाह्य दलपुंज जो बाहरी भाग होता है वो बाह्य का होता है। फिर हमारा ये क्रॉस रूप दलपुंज है, अंदर वाला भाग क्या हो गया हमारा, क्रॉस रूप दलपुंज हो गया। फिर ये डॉटेड डॉटेड लाइन क्या हो गया हमारा, पुआंग, और अंदर वाला भाग जो क्या हो गया हमारा, जयांग होता है, ठीक है। इनके बारे में आप लोग जानते हैं। तो हमारा हम फ्लो, ठीक है, फ्लोरल फॉर्मूला देख ले हमारा पुष्प का। तो सरसों का फॉर्मूला क्या होता है, ईबीआर। ईबीआर का मतलब क्या होता है कि इसमें क्या है हमारा, सहपत्री है, ठीक है। क्रूसीफेरी कुल में क्या है हमारा, सहपत्री है। साथ साथ में क्रूसीफेरी कुल में प्लस लगा है, प्लस का मतलब क्या होता है कि त्रिज्या सम्मित है। तो जितने भी हमारी क्रूसीफेरी कुल होंगे, ठीक है, जैसे सरसों हो गया, सलजम हो गया हमारा, ठीक है, उसके बाद में हमने गोभी देखे थे, ये सब क्या है हमारे क्रूसीफेरी कुल हैं। तो त्रिज्या सम्मित हो गया। त्रिज्या सम्मित के साथ साथ में क्या है इसमें हमारा, ठीक है, ऊपर क्या लगा है, एरो का सिंबल लगा, नीचे प्लस का सिंबल लगा, मतलब क्या होगा, नर और मादा पुष्प, मतलब ये क्या होगा हमारा, द्विलिंगी होगा। मैंने इससे पहले वीडियो में समझाया था आपको, क्या होगा, ये द्विलिंगी होगा। साथ साथ में के टू प्लस टू लिखा हुआ है, के का मतलब क्या होता है, बाहा दलपुंज, के का मतलब क्या होता है, बाहा दलपुंज होता है। तो बाहा दलपुंज क्या होंगे, दो दो के क्या होंगे, जोड़ों में, टू प्लस टू लिखा मतलब दो दो के क्या होंगे, जोड़ों में होंगे। फिर सी लिखा हुआ है, सी का मतलब क्या होता है आपका, दलपुंज होता है। कितने दलपुंज होंगे, चार दलपुंज होंगे। कितने दलपुंज होंगे, चार दलपुंज होंगे। फिर ए का मतलब क्या होता है, ए का मतलब होता है टोटल सिक्स है ये। ए का मतलब क्या है हमारे पास में, पुमंग, तो पुमंग की टोटल संख्या क्या होती है, सिक्स होती है। टू आंतरिक होते हैं, टू बाहरी होते हैं। क्लियर हो गया, जोड़ों में होते हैं। फिर आपका जी, जी मतलब क्या होता है, जयांग, जी मतलब क्या होता है, जयांग, जो क्या होते हैं, टू होते हैं। कितने होते हैं, टू होते। आई होप आपको समझ में आया होगा कि क्रूसीफेरी कुल का जो फॉर्मूला होता है वो किस तरीके से बन, बनता है। तो आपको कम से कम इतने जो शॉर्टकट की है एक तरीके से, इनको क्या करना पड़ेगा, फॉर्मूले की याद करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। तो यदि आपको ये याद है तो आपको फॉर्मूला पता आसानी से चल सकता है और आप फॉर्मूला बना सकते हो। क्लियर हो गया। और यहां से कम से कम वन से लेके टू मार्क्स के क्वेश्चन हर बार पेपर में पूछे जाते हैं। तो आपको ये वाला पार्ट बहुत अच्छे से पढ़ना है। कुल कुल से मतलब फैमिली से काफी ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video, have a nice day.